किशन का कहना ऑडियो वीडियो क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, ऑल क्लियर है, ठीक है। तो कल एक क्वेश्चन कर रहे थे और वो क्वेश्चन बहुत बड़ा था और वो क्वेश्चन आपके आईसीएआई का ही है, लेकिन वो क्वेश्चन अभी का नहीं है, अभी के स्टडी मैट में नहीं डला है, पर वो क्वेश्चन फेवरेट था, इसी वजह से उस क्वेश्चन को मैंने उठाया और उसमें डिसाइड करना था कि गोल्ड माइन अभी ओपन करना चाहिए या फिर एक साल रुक कर इस उम्मीद से कि प्राइस बढ़ेगा तब ओपन करेंगे। और एनपीवी निकाला था दोनों में शायद, हाँ सर, और ओपन अगर अभी करते हैं तो एनपीवी आया था, कितना एनपीवी आया था प्लीज मुझे कंफर्म कर देंगे। नेगेटिव आया था शायद, मुझे इतना याद है, इसमें एनपीवी नेगेटिव आया था और वो आया था माइनस पिछला क्वेश्चन जिसमें हमें गोल्ड माइन ओपन करना था 5260, गुड। और जिसमें हमें एक साल बाद ओपन करना था माइनस फाइव टू सिक्स जीरो, निशिता सही है। और फिर एक डिसीजन ये भी था कि यार अभी एक काम करते थोड़ा रुक जाते और उसके बाद ओपन करेंगे, उसमें एनपीवी पॉजिटिव आया था। और कितना पॉजिटिव आया था एक बार बता दो कि उसका एनपीवी। हाँ किशन सही है, minus five two six zero अगर हम गोल्ड माइन अभी ओपन करते हैं। Five six two eight zero three, five six two eight zero three, ठीक। चलो जी, अब बहुत बड़ा खेल है सर, आते ही स्टार्ट हो रहा है। हाँ जी, मुझे नहीं मालूम था कि आते ही इतना बड़ा टेंशन आने वाला है आपको। अब सुनो ध्यान से समझना, एक ऑप्शन दिया गया, हालाँकि रियल ऑप्शन आपको मैं डेरिवेटिव में करवाने वाला हूँ, पर यहाँ से ही शुरुआत कर दे। ये रियल ऑप्शन क्या होता है, कैसे होता है, बस मैं एक एग्जांपल यहाँ मैं कुछ बोल रहा हूँ उसको समझना। एक ऑप्शन है कि गोल्ड का एक्सट्रैक्शन कॉस्ट था, गोल्ड निकालने का एक्सट्रैक्शन कॉस्ट।
और वो था चार हजार छह सौ, फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ठीक है। अगर हम गोल्ड माइन अभी ओपन करते हैं तो हमें एक ऑप्शन दिया गया कि जब चाहे तब आप गोल्ड माइन पे काम बंद कर सकते हो, जब चाहे तब। और हम तभी बंद करेंगे जब एक्सपेक्टेड प्राइस फ्यूचर में 4600 से कम होगा। सर फिर से बोलो, समझ में नहीं आया, फिर से बोलता भाई गोल्ड निकालने का कॉस्ट कितना आ रहा है? 4600। अगर गोल्ड का एक्सपेक्टेड प्राइस 4600 से कम हो जाएगा आने वाले साल में तो हम बंद कर देंगे सर। अब ध्यान से मुझे बस बताते जाना आंसर। ये डिसीजन ट्री आपके पास क्या बना हुआ है? हाँ सर बना हुआ है। वो डिसीजन ट्री आप एक बार ओपन कर लीजिए और मैं कुछ पूछने जा रहा हूं। अगर गोल्ड का प्राइस फोर फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, हाँ सर, फ्यूचर में क्या हो सकता है सर? सिक्स थाउजेंड भी हो सकता और फाइव थाउजेंड भी हो सकता। मैं यहाँ खड़ा हूँ, ये फर्स्ट ईयर है और मैं यहाँ खड़ा हूँ यार, आज पाँच हजार पाँच सौ रुपये प्राइस है, फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड। मैंने कहा यार अगले साल क्या हो सकता, आज तो फायदा है ही है अगर फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो जाता है तो आज तो फायदा है गोल्ड निकालने में क्योंकि चार हजार छह सौ। पर मैं यहाँ खड़े होके सोचता हूँ यार मुझे आगे गोल्ड माइन एक्सट्रैक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, आने वाले में ले साल में क्या एक्सपेक्टेड प्राइस है सर? सिक्स थाउजेंड भी हो सकता है, फाइव थाउजेंड भी हो सकता है, और यहाँ तो आप सोच भी नहीं सकते क्योंकि आगे और जाएगा। बहुत मुश्किल बात है, बस ध्यान से समझना। तो अगर मैं यहां सोचूं तो सवाल ही पैदा नहीं होता, आगे बहुत समय बाकी है। अगर यहां सोचूं तो यहां भी आगे बहुत समय बाकी है, ठीक है। मैं यहां सोच रहा हूं सेकेंड ईयर में अगर प्राइस सिक्स थाउजेंड हो गया तो अब मैं ये सोच रहा हूं कि आप थर्ड ईयर में मुझे गोल्ड एक्सट्रैक्ट करने से फायदा होगा, होगा सर, हो भी सकता है क्योंकि एक्सपेक्टेड प्राइस देखोगे this into this, this into this, तो ये सर ज्यादा प्राइस आएगा। किससे ज्यादा आएगा? फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। मैं कहता हूं यहां चलो, यहां सोच के देखता हूं, यहां भी सोच के देखता हूं, तो ये भी हो सकता, ये भी हो सकता, मतलब एक्सपेक्टेड प्राइस गोल्ड का फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से यहां भी ज्यादा हो सकता। यहां सोच के देखता हूं, ये भी हो सकता, ये भी हो सकता, मतलब एक्सपेक्टेड प्राइस फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से ज्यादा हो सकता है। अब सेकेंड ईयर में जब मैं यहां खड़ा हूं, यहां तो मैं लॉस खा ही लिया हूं, कितना? सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर के एंड में।
सेकेंड ईयर के एंड में गोल्ड एक्सट्रैक्ट किया, कितने का सेल होगा सर, कितने का सेल होगा गोल्ड? फोर थाउजेंड का, ठीक। और सर फोर थाउजेंड का सेल होगा और आपको लगाने का खर्च कितना, निकालने का खर्च कितना आ रहा? चार हजार छह सौ। यहां तो आप बर्बाद हो ही गए हो, हाँ यहां तो आप बर्बाद हो चुके हो। सवाल है कि अभी आगे बढ़े, एक साल बाद और देखे कि यहीं रुक जाए, आगे काम ना करे। बस इतना सा काम है कि मुझे यहां आगे बढ़ना चाहिए कि बस यहीं रुक जाना चाहिए अगर प्राइस फोर थाउजेंड हो जाता है तो। बस इतना सा है। अगर प्राइस फोर थाउजेंड हो गया, कौन सा ईयर में खड़ा हूं मैं? सेकेंड ईयर में, हाँ एबंडन या फिर शटडाउन, यही मुझे गोल्ड माइन अपनी बंद कर जाना चाहिए, रुक जाना चाहिए कि आगे जाना चाहिए? आगे जाओगे तो कोई फायदा नहीं है। क्यों फायदा नहीं है? क्योंकि यार इसका एक्सपेक्टेड प्राइस देखो तो four thousand five hundred into point five, three thousand five hundred into point five, मतलब अगर मैं एक्सपेक्टेड प्राइस भी निकालूं तो भी मेरा चार हजार से ज्यादा नहीं जाएगा। सर रुक जाना चाहिए, ठीक है, लिव it. हाँ बढ़ भी गया तो भी रिकवर नहीं होगा, पर हम सिर्फ बढ़ने का कैसे सोच सकते हैं? मैं कभी भी क्या निकालूंगा, मैं एक्सपेक्टेड निकालूंगा, और एक्सपेक्टेड नो डाउट इसका फोर थाउजेंड ही आएगा। मैं कभी भी एक्सपेक्टेड निकालूंगा और एक्सपेक्टेड फोर थाउजेंड है तो सर रुक जाना चाहिए, ठीक है। अब दिमाग चलाना पड़ेगा दोस्तों, अब दिमाग चलाना पड़ेगा। अब है CA FINAL. अगर मैं रुक जाता हूं, अगर मैं रुक जाता हूं, मैं आगे ही नहीं बढ़ता हूं ऐसे, तो मेरा एनपीवी इतना ही आएगा कि एनपीवी में कुछ चेंज आ जाए। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन। अगर मैं यहां रुक जाता हूं तो एनपीवी यही आएगा कि एनपीवी में कुछ चेंज आएगा, बस इतना सा क्या। टाइम लगेगा, लग जाने दो। सर जो एनपीवी दिख रहा है ना minus five two six zero, ये नहीं आएगा, कुछ और आएगा। समझने की कोशिश करते, आराम से समझते, आराम से समझते, चेंज होगा। सवाल है क्या आएगा एनपीवी, क्या आएगा ये निकालना है। सर चेंज होगा, बिल्कुल सही। तो चलो ना यार, लॉस कम होगा, एक ही बात है अमित, चेंज होगा तो बस यही तो हमें सोचना है कि चेंज होगा तो कितना आएगा एनपीवी, बस यही सोचना। सर।
किसी बच्चे का डाउट ये है, जब यहाँ फोर थाउजेंड होने वाला तो इधर ही रुक जाते ना, इधर क्या दिक्कत थी, यहीं रुक जाते। क्या फर्स्ट ईयर में रुक सकते थे? नहीं, क्योंकि बढ़ गया तो और उसके बाद और बढ़ गया तो, तो यार फायदा भी हो सकता। आप फर्स्ट ईयर में रुक ही नहीं सकते थे, फर्स्ट ईयर में आप शट डाउन नहीं कर सकते थे क्योंकि बढ़ने और बढ़ने के चांसेस थे। तो सबसे पहले मैं अब एनपीवी निकालने की कोशिश कर रहा हूं, आराम से निकालते, बहुत ज्यादा जल्दी नहीं। वापस निकाले एनपीवी, लिखोगे मेरे साथ साथ, अब लिखने जा रहे हो, अब कम, अब करते कैलकुलेशन करते मजा आएगा। हम निकाल रहे हैं calculation of revised NPV if we shut down gold mine when price is rupees 4000. Revised NPV निकालने की कोशिश करेंगे। ठीक है सर, अब सुनो, ध्यान से काम करना पड़ेगा, बिल्कुल ध्यान से, तभी होगा। फर्स्ट ईयर की बात करें, यस ईयर वन, ईयर वन में क्या आप गोल्ड का प्राइस निकाल सकते हो? यस सर। कैसे निकाल सकते हो सर? Fifty five hundred plus four thousand five hundred divided by two, ऐसा करके निकाला था, याद है? हाँ सर। फर्स्ट ईयर में गोल्ड का प्राइस आया था फाइव थाउजेंड। इसमें मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में कैलकुलेशन नहीं कर रहा, ये सब आपका निकला हुआ है, है ना।
मानसी का आंसर आया थर्टीन थाउजेंड शायद एनपीवी। अमित का आंसर आया फाइव फाइव थाउजेंड ये है। ये क्या है? गोल्ड का प्राइस, और उसमें से हमने फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड माइनस कर दिया था। तो सर कितना आया था? फोर हंड्रेड। और फोर हंड्रेड क्वांटिटी कितना था? वन थाउजेंड था, मैंने वन लाख लिख दिया था, मुझे याद है वन थाउजेंड। तो बोलो कैश फ्लो कितना आया था? चार लाख। याद है कि नहीं है ये? सर याद है, चार लाख रुपए आया था, फोर लाख। एनपीवी पे मैं पहुंच रहा हूं मानसी, बस मुझे दो मिनट का टाइम दे। अभी सुनो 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 बच्चों, ये चार लाख और तरीके से निकाला जा सकता, सुनना ध्यान से, काम आने वाला है। सर बताओ कैसे निकाल सकते हैं? अगर मैं कहता हूं यार इस पांच हजार फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड से माइनस कर देता हूं मैं फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ध्यान से समझना, यहां था फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इसमें से माइनस कर देता हूं मैं फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और इसमें से भी माइनस कर देता हूं four thousand six hundred. It mean sir आप यही प्रॉफिट निकाल रहे हो? हाँ जी मैं यही प्रॉफिट निकाल रहा हूं। ठीक है, मानसी ने हटा दिया क्योंकि उतना आसान नहीं है। Five thousand five hundred minus four thousand six hundred, तो सर यहां आ गया नाइन हंड्रेड और यहां आ गया हंड्रेड, और प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन हंड्रेड इंटू पॉइंट फाइव और hundred into point five, hundred minus में है क्या? Yes, nine hundred into point five M plus hundred minus में इंटू पॉइंट फाइव, सर फोर हंड्रेड आ गया। सर ये तो टाइम पास है ना यार। मैं बस आपसे कुछ बताना चाहता हूं कि मैं सीधा नाइन हंड्रेड और माइनस हंड्रेड दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो सीधा सीधा यहां आ जाएगा। एग्री होना यार, सीधा चार लाख आ सकता है। हाँ सर तैयार है, हम बहुत डीप में जा रहे हैं और डीप में जाना पड़ेगा डिसीजन ट्री में, क्योंकि अभी ना अभी मेन मुद्दे की बात आने वाली है। ठीक है सर, ये समझ में आ गया ईयर वन का। ईयर टू में भी कोई दिक्कत नहीं थी किसी को? नहीं सर, ईयर टू में भी कोई दिक्कत नहीं थी और ईयर टू का भी आंसर आ गया था, वही था price five thousand minus four thousand six hundred, four hundred into one thousand, और यहां भी कितना आया था? चार लाख। ईयर थ्री, अब बता दो भाई ईयर थ्री का कैसे निकलेगा। मुद्दे की बात तो यही है, ईयर थ्री चैलेंज है, चैलेंज निकाल लो पार्टी मेरी तरफ से। थर्ड ईयर का मुझे सिर्फ और सिर्फ कैश फ्लो बता दिया तो पार्टी।
थर्ड ईयर का कैश फ्लो, थर्ड ईयर का कैश फ्लो चाहिए। हाँ आइसक्रीम जो बोलोगे वो पक्का। एक आंसर आया सर थर्ड ईयर का कैश फ्लो भी उतना ही आएगा फोर थाउजेंड, पर साथ में शायद शब्द भी लिखा हुआ है, निकालना ही नहीं है। क्यों भाई, दिख रहा ना ये थर्ड ईयर का क्यों नहीं निकालना, ये तो है थर्ड ईयर, थर्ड ईयर का। यहां रुक जाओगे, मैं यहां की बात नहीं कर रहा हूं, यहां तो जीरो जीरो ले लो, लेकिन बाकी जगह तो फायदा है भाई। थर्ड ईयर का मुझे तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना, थर्ड ईयर का निकालना ही नहीं है। क्यों नहीं निकालना, निकालना है हंड्रेड परसेंट। इस पीरियड का ना मत निकालिए, कोई दिक्कत नहीं, पर इस पीरियड का तो चाहिए चाहिए मुझको। निशिता का कहना है बारह सौ पचास, one two five zero question mark, question mark भी साथ में है, थर्टी फोर हंड्रेड। सुनो प्यार से, चलो मैं निकालू, ओहो चलो सर आप निकालो ना सर, आप निकालो। प्रशांत का आंसर है फोर थाउजेंड। सुनोगे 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 बच्चों, चलो जुगाड़ लगाते हैं। अगर आप करने वाले हो इसको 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 प्रोबेबिलिटी, और यहां जीरो ले रहे हो और यहां जीरो ले रहे हो, ठीक है ले सकते हो, पर फिर फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड माइनस नहीं कर सकते। हाँ सर आप निकालिए, आप कैसे निकालो, अब सुनो मैं कैसे निकाल रहा हूं, सुनो। मैं एक काम करता हूं यार, सब में से फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड कॉस्ट अलग अलग माइनस कर देता हूं, कोई दिक्कत है? हाँ सर फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, चाहे आप एक साथ माइनस कीजिए चाहे अलग अलग माइनस कीजिए, कोई फर्क पड़ रहा है क्या? नहीं। सिर्फ कहां तक माइनस करूंगा सर, यहां तक माइनस करूंगा फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। और प्रोबेबिलिटी point five into point five into point five तो पॉइंट वन टू फाइव, ठीक। तो सर सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड, मैं थर्ड ईयर का यहां नहीं निकाल रहा हूं, ऐसे प्यार से लिख रहा हूं थर्ड ईयर। सर कोई शॉर्टकट है क्या? हाँ शॉर्टकट है भाई है, अभी थोड़ा रुक तो जाओ, पहले आराम से समझ लेते। तो सर ये आ गया six thousand five hundred minus four thousand six hundred, तो सर ये आ गया नाइनटीन हंड्रेड बिल्कुल प्लस फिफ्टी फाइव हंड्रेड, तो सर ये आ गया nine hundred plus fifty five hundred, तो वापस आ गया सर नाइन हंड्रेड प्लस ये वाला फोर्टी फाइव हंड्रेड, तो सर ये आ गया माइनस हंड्रेड प्लस नहीं माइनस हंड्रेड होगा सर।
minus hundred, fifty five hundred, तो sir plus nine hundred, forty five hundred, तो सर माइनस हंड्रेड, और इधर प्लस जीरो प्लस जीरो, और इसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे sir? Point five into point five into point five, point one two five. ये सही कैलकुलेशन है ना यार? कितना आ रहा? Five five zero into one thousand, तो सर यहाँ आ गया थर्ड ईयर का five lakh fifty thousand into one thousand कर ही देंगे लास्ट में हम लोग, फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड। इसको अच्छे से करवा दूंगा, उसका टेंशन मत लीजिए। फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो अब देखो एनपीवी कितना आ रहा, अब एनपीवी निकालते हैं। Four lakh divided by one point one zero power one plus four lakh divided by one point one zero power two plus five lakh fifty thousand divided by one point one zero power three. और कितने का था प्रोजेक्ट? दस लाख। एनपीवी कितना? एनपीवी कितना? आप एनपीवी सर्च फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड बाद में माइनस कर रहे हैं। उनका कहना है सर हम ये टोटल कर लेते हैं इसको और बाद में फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड माइनस कर देते तो दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि फिर वो जीरो में से भी फोर थाउजेंड सिक्स माइनस हो रहा है और फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड यहाँ से भी माइनस हो रहा है, बस दिक्कत यही है और कुछ नहीं। दूसरा तरीका भी बताऊंगा। तो सर एनपीवी आ गया rupees one zero seven four three eight, one zero seven four three eight.
ईशा सही है, प्रशांत सही है, ठीक है, अंश समझ में आ गया। शुभांशु का कहना है सर 107438, ठीक है। हमारे पास है अल्टरनेटिव, शॉर्टकट बताऊंगा, आप टेंशन मत लीजिए, शॉर्टकट भी मैं बताने वाला हूं और उससे भी आंसर आ जाएगा। सर ऐसा क्वेश्चन आता है क्या, ये बताओ कसम से। स्टडी मटेरियल में नहीं दिया है, पर छोड़ दो, एक ही बात को क्या बार बार बोलो। चलो अभी काम की बात, अगर हम प्रोजेक्ट को शटडाउन नहीं कर रहे थे, हाँ रोहन, बस एक बार मैं अपना स्टेटमेंट खत्म करता हूं और वापस आता हूं वापस। अगर हम प्रोजेक्ट को शटडाउन नहीं कर रहे थे किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम से, ठीक है सर, अगर शटडाउन नहीं कर रहे थे तो क्या आंसर हमारा नेगेटिव एनपीवी आ रहा था? हाँ बोलो, कितना आ रहा था नेगेटिव एनपीवी? तो सर नेगेटिव एनपीवी आ रहा था माइनस माइनस माइनस, ठीक से समझना पड़ेगा, और वो आ रहा था sir minus five two six zero, minus five two six zero. मैंने ये बोला कि डिसीजन ट्री में कुछ करना ही नहीं था, डिसीजन ट्री में आप क्यों छेड़छाड़ कर रहे हो, जो कल बना दिया बना लिया, ये तो मैं अपने क्वेश्चन में छेड़छाड़ कर रहा हूं। ठीक है सर, आ रहा था minus five two six zero, सही है मानसी। और अब क्योंकि मैं अगर शटडाउन कर देता हूं, यहां शटडाउन कर दिया, मैंने कहा नहीं चाहिए यार, माइंस से आप नहीं, हमें सोना चाहिए नहीं, बात खत्म, क्या करोगे सोना का? ठीक है सर, तो फिर जो एनपीवी आ रहा है वो आ रहा है 107438। हाँ सर, तो यार क्या शटडाउन की वजह से मेरा फायदा है? हाँ सर, हाँ बोलिए। और कितना फायदा है? इसको बोलते हैं value of abandonment, value of abandonment. अच्छा, अबंडन करने की वजह से मुझे कितने का फायदा हो रहा है, शटडाउन करने की वजह से मुझे कितने का फायदा हो रहा है, क्या निकाला जा सकता है? हाँ सर, बता दो कितने का। शटडाउन करने की वजह से जो मेरा नेगेटिव एनपीवी था वो तो खत्म, और उसके अलावा पॉजिटिव वाला आ गया, तो बताओ कितना आ गया? 102177, प्रशांत का आंसर है, मानसी 101, कोई भी एक फाइनल होगा सर। 5260, 112, अ-, अमित का आंसर है 112698, निशांत, चंद्रकांत, सभी का आंसर है। तो।
वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट या वैल्यू ऑफ शटडाउन कितना आ गया सर? डिफरेंस 107438 प्लस 5260, सीधा जोड़ रहा हूं मैं, प्लस माइनस के चक्कर में नहीं पड़ रहा हूं। मुझे बताइए कितना आ गया? 11269, 112698। हाँ शुभांशु, मैंने जानबूझ के उठाया है एहसास कराने के लिए कि आप CA FINAL में हो। सिर्फ एहसास के लिए, बाकी और कुछ नहीं था। सर स्टडी मटेरियल में तो वैसे ही नहीं है ये क्वेश्चन। हाँ वो मैं भी जानता हूँ। Sir first year why we are comparing with 5000 only. मुझे डाउट समझ में नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, मैं डिस्कस करूंगा आपसे। हाँ जी सुनो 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 बच्चों सुनो, सर ऐसा क्वेश्चन आएगा कि नहीं आएगा वो मैं नहीं जानता, पर ये क्वेश्चन खत्म तो कर ले जब उठा। ये क्वेश्चन आ गया ना, आपके अलावा कोई नहीं करने वाला है। ये क्वेश्चन आ गया तो आपके अलावा कोई नहीं करने वाला। पर, पर सुनो, ऐसा नहीं है कि ये एग्जाम में नहीं, आईसीएआई ने ना जाने कितने बार ये क्वेश्चन डाला है। तैयार हो जाओ, अभी आगे बढ़ो, आगे आगे बढ़ रहे, सुनना ध्यान से, बातें कम। अब, अब मैं आपसे कह रहा हूं कुछ शॉर्टकट है क्या? हाँ शॉर्टकट है। अब सुनो क्या शॉर्टकट है, ध्यान से देखना बेटे, ध्यान से। अब मैं कुछ बोलना चाह रहा हूं।
मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि सर यहां हम ये तीसरे साल में गोल्ड माइन जो है वो नहीं चलाएंगे हम लोग, अगर चलाते तो हमको लॉस हो रहा था, एग्री? यस। अगर हम इसको एक्सट्रैक्ट करते गोल्ड को तो हमको लॉस हो रहा था। यहां की बात करो कितने का लॉस हो रहा था जरा देखें सर, हमको 4500 में बेचते गोल्ड एक्सट्रैक्ट करके 4500 में बेचते, हाँ तो सर एक तो या तो हमें 100 का लॉस हो रहा था, ठीक है सर, अगर 3500 होता तो हमें, अ, 3500 माइनस 4600 हमें 1100 का लॉस हो रहा था, ठीक है। मतलब सर हमें माइनस वन हंड्रेड इसका भी लॉस हो सकता है या माइनस इलेवन हंड्रेड इसका भी लॉस हो सकता है। हाँ सर ये लॉस हो सकता है, लेकिन क्योंकि हमने तो शट डाउन कर दिया, हाँ तो सर हमने तो बचा लिया ना पैसा, हमने तो लॉस बचा लिया, यही तो लॉस हो रहा था मेन। अगर हम यहां शट डाउन कर देते हैं तो हम जो है वो लॉस बचा रहे हैं। सर प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यस, और प्रोबेबिलिटी मालूम है कौन सी लेना है, ध्यान से, point five into point five into point five, point one two five है ना यार, point five into point five into point five. तो सर हम जो लॉस बचा रहे हैं वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट ऐसे भी तो निकाल सकते हैं। मुझे आपका यहाँ का सोच चाहिए, साथ चाहिए, कम से कम, कम से कम बहुत अच्छी चीज सीखने को मिलेगी। वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट यही तो पूछा है ultimately sir, point one two five, point five, point multiply हो रहा है माइनस हंड्रेड और माइनस इलेवन हंड्रेड, मतलब सर दोनों मिलाकर कर लेते हैं ना, प्लस भी कर दोगे तो कोई दिक्कत नहीं। और कितनी क्वांटिटी है टोटल मिलाकर सर वन थाउजेंड है ना, ये एक ऑन्स पे है तो वन थाउजेंड ऑन्स। और ये कब होने वाला था लॉस, यहाँ थर्ड ईयर में, एक साल, दो साल, तीन साल, प्रेजेंट वैल्यू का मारते हैं, प्रेजेंट वैल्यू थोड़ा सा मुश्किल है, बस एक बार समझ लिया ना, one point one zero power three, check करते आंसर कितना आ रहा है।
चेक करते हैं आंसर कितना आ रहा है, और आंसर जो हम चाहते थे वैल्यू, अगर यही आ गया आंसर तो ये समझ लीजिए बात बन जाएगी। 112698 यही आंसर आ जाएगा तो बात बन गई समझ लीजिए। हाँ आंसर वही आ गया 112697। ठीक है सर, सेम ही आना था क्योंकि अल्टीमेटली तो हमने कुछ किया ही नहीं है। अगर ध्यान से देखो तो सर घुमा फिरा कर आपने वही कर दिया सीधा सीधा। यस, वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट ऐसे निकालो या ऐसे। सर ये किल-, कितना साफ साफ तो दिख रहा है, क्या टाइम पास किया आपने जबरदस्ती। बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल सिंपल कैसे है सर, जो पैसा जो लॉस है उसी को तो बचाया और उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल लीजिए, खत्म ना यार काम, ठीक है। लेकिन अंश एक बात मैं आपसे पूछ रहा हूं, वो हमसे बोलता चलो हमने ये शॉर्टकट से निकाल लिया, कितना निकाल लिया 112698, यही आया ना 112698। अब बोलेगा कि यार रिवाइज्ड एनपीवी निकालो, तो अब क्या करोगे, फिर क्या करोगे, बोलेगा चलो ठीक है ना, ला लिया ना वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट, चलो अब कहेगा रिवाइज्ड एनपीवी निकालो, क्या निकाला जा सकता है? ये भूल जाओ, बस आपने ये निकाला, तो इसके सहारे से क्या वापस एनपीवी निकाल सकते हैं? और वो एनपीवी मालूम है क्या होना चाहिए, 107438, ऐसा कुछ हो सकता है। काश मैं क्या कह रहा हूं आपको समझ में आ जाए। ईशा का कहना है सर नहीं निकाल सकते, निशिता का कहना है सर आराम से निकाल लेंगे, चंद्रकांत का भी कहना कि सर बिल्कुल आराम से निकाल लेंगे। क्यों? क्योंकि सर देखो ना, क्योंकि सर पहले से एनपीवी था minus five three five two six zero और हमने बचा लिया 112698, तो रिवाइज्ड एनपीवी आ गया कितना, 107438 हो सकता है। हाँ, जो बचाया है उसमें से माइनस कर देंगे 5260 तो आ गया ना सर। तो क्या ये टाइम पास की हमको जरूरत है? नहीं है, ये तो आपने करवाया मुझसे, मैं तो अच्छा खासा मैं ऐसे ही करने वाला था। ठीक है सर, बात समझ में आ गई, बात समझ में आ गई। एग्जाम में क्या मांगा था? एग्जाम में मांगा था वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट, और वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट ये।
और एनपीवी मांगा तो एनपीवी तो निकल ही गया, कोई दिक्कत नहीं। दोनों चीजें मांगेगा तो क्या हम शॉर्टकट से निकाल सकते हैं? शॉर्टकट से हम निकाल सकते, ठीक है। खत्म करें कहानी। हाँ सर, अब चलते हैं, बहुत हो गए इस क्वेश्चन पे, अब हम लोग आगे चलते, आगे कुछ करना है। इस क्वेश्चन में कोई मुझे ये बता दे कि किस प्राइस पे हमें प्रोजेक्ट, अ, को शट डाउन कर देना चाहिए। ओपन आफ्टर वन ईयर में किस प्राइस पे हमें गोल्ड माइन शट डाउन कर देना चाहिए? इस प्राइस पे, इस पे तो करना ही नहीं है आगे, इस प्राइस पे, इस प्राइस पे, किस प्राइस पे हमें कर देना चाहिए शट डाउन? यहाँ, यहाँ मेरा क्वेश्चन है थर्ड ईयर में या सेकेंड ईयर में या फर्स्ट ईयर में या फोर्थ ईयर में, किस ईयर में हमें शट डाउन कर देना चाहिए? सबका आंसर है कि सर ईयर थ्री में, जब गोल्ड का प्राइस फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड होता सही है, क्योंकि इसका एक्सपेक्टेड प्राइस फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड ही होगा। यस, थर्ड ईयर में हमें शट डाउन कर देना चाहिए। ज्यादातर बच्चों का, मैक्सिमम बच्चों का थर्ड ईयर ही आंसर आ रहा है, ठीक, और थर्ड ईयर ही है, मैं फिर से बोल रहा हूं, मैं एक्सपेक्टेड प्राइस से कंपैरिजन कर। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चैलेंज वाली बात है भाई, अभी पहले नहीं किया था, फिर से चैलेंज, शॉर्टकट से करना। एक तो मुझे चाहिए वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट, सोच समझ के करना, चैलेंज वाली बात। और सर एक तो चाहिए मुझे रिवाइज्ड एनपीवी, दो चीज चाहिए। कुछ भी करो, गुना भाग प्लस माइनस जो करना है करो, आंसर निकाल दो बस। शॉर्टकट से करना, शॉर्टकट से हमें नहीं करना वापस की वापस पूरा एनपीवी कैलकुलेट कर, शॉर्टकट करोगे। टाइम दिया आपको।
निशांत का आंसर है 25613। ये क्या चीज है? एनपीवी रिवाइज्ड। सॉरी, ये है वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट 25। वो वैल्यू निशांत मुझे बताओ वो कहाँ तक का निकाला आपने? अगर यहाँ तक का निकाला है तो आपको जीरो पीरियड में पहुँचना पड़ेगा। 25613 यहाँ तक का निकला तो into point five divided by one point one zero करना पड़ेगा। मुझे यहाँ का वैल्यू चाहिए। जीरो ईयर, ईयर का ही है, ठीक है। एक आंसर आ रहा है वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट 25613। बाकी बच्चे अभी कैलकुलेट का आंसर आ रहा है 8538, 8538। एक आंसर है 85, शिवांगी का भी आंसर है 8538। Value of abandonment answer same है। 8538 सबका सही है, मुझे ऐसा लग रहा है। एक बार बुक पे नजर दौड़ा लूँ कि अपनी। हाँ सर, और बुक के हिसाब से 8538, वाओ ग्रेट। रिवाइज्ड एनपीवी आ रहा है सर 57, रिवाइज्ड एनपीवी तो बुक में निकाला नहीं है, पर 571341 सही ही होगा। जब 8538 जैसी चीज निकाल लिया, बुक में उसने वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट ही बताया, बस रिवाइज्ड एनपीवी नहीं बताया और वही मांगा था। तो कैसे निकाला जरा एक बार हिसाब किताब कर लेते। 8538 बिल्कुल सही आंसर है। मतलब यार शॉर्टकट जल्दी सीखते हो आप लोग। हाँ सर, शॉर्टकट में मजा आता है हम लोगों को।
इसमें से हम 4600 माइनस कर देंगे और इसमें से भी 4600 माइनस। ठीक है सर, तो बोलो यहाँ कितना आ रहा है सर? 5000 माइनस 4600, तो सर यहाँ आ गया 400 और 400 प्लस में, और यहाँ सर माइनस में आ गया 600, 400 प्लस माइनस 600। अब मैं कर रहा हूँ वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट। सोचो पहले कितने मुश्किल एग्जाम रहते होंगे, आजकल तो देखा इंस्टीट्यूट इतना समझदार है, उसने डाला भी नहीं कैपिटल बजटिंग में ये क्वेश्चन, उसको मालूम है आजकल के बच्चे नहीं झेल पाएँगे। वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट, ठीक है सर, स्टार्ट करें क्या? यस। तो, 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 तो सर पहले क्या, सुनो मैं पहले यहाँ तक पहुँच रहा हूँ, point five into point five into point five, ठीक है। तो sir point one two five, four hundred minus six hundred, ये फोर हंड्रेड है, ये minus six hundred into one thousand, और इसको मैंने डिवाइड कर दिया one point one zero power three, तो यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ तक पहुँच रहा हूँ। ठीक है सर, तो 400 माइनस 600 इंटू 1000 इंटू point one two five divided one point one zero, एक दो तीन, तो सर ये आ गया था one eight seven eight two point eight seven, तो पॉइंट वन टू फाइव नहीं होगा, पॉइंट जीरो सिक्स टू फाइव होगा। अब देखो ना जुगाड़, मैंने ये कहाँ का निकाला, मैंने ये ईयर वन एंड तक का निकाला, फर्स्ट ईयर के एंड तक। मैं धीरे धीरे प्यार प्यार से यहाँ तक पहुँच गया मैं, ठीक। अब क्या करूँगा, अब करूँगा point five, point five, point five. अब मैं क्या करूँगा, बचा हुआ पॉइंट फाइव और डिवाइडेड बाय क्या कर दूँगा वन पॉइंट वन जीरो, तो आंसर आ जाना चाहिए, मेरा भी, मेरा भी आंसर आना चाहिए। One eight seven eight two point eight seven into point five divided by one point one zero, eight five three eight.
देखा मेरा भी तो आ गया सर, एक ही तो बात है। आप सबसे पहले यहाँ एक दो तीसरे से यहाँ पहुँचे और फिर यहाँ से यहाँ पहुँचे। यस, आप डायरेक्ट यहाँ से यहाँ पहुँच गए। हो गया ये क्वेश्चन। सर अगर हम एग्जाम में छोड़ के भी जाए तो चलेगा क्या? हाँ जी, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके स्टडी मटेरियल का नहीं है और अभी तक ऐसा कुछ अनाउंसमेंट नहीं है, पर ये क्वेश्चन से हमें थोड़ा बहुत प्रोबेबिलिटी और वैल्यू का आदत हो गया। ठीक है, अब हम लोग वा, वाकई जो एक्चुअल में सर मैथमेटिक्स, हम एक्चुअल में हम एक्चुअल में अब डिसीजन ट्री पढ़ने के लिए तैयार हो। यहाँ तक वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट लिख लिया हो तो क्या मैं आगे चलूं? अब अब आगे चल रहे हैं, कॉन्सेप्ट आगे लेते हुए चल रहा है, क्योंकि इस क्वेश्चन पे हम मेहनत कर रहे हैं पर ये क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने तो डाला नहीं है, तो हम आगे चल रहे हैं। ठीक है, ठीक है सर। अ, इसे उद्धव प्लीज मुझे ना आप क्लास के बाद कॉल करोगे ना तो फिर मैं उसको लेते हुए चलूँगा, क्योंकि मेरे पास वो सारा के सारा है नहीं है कि यहाँ से मैं कैश फ्लो निकाल के काम करूँगा। प्लीज मुझे क्लास के बाद ना कॉल कर लेना। चलो अब इंपॉर्टेंट है, अब वो करने जा रहे हैं जिसके क्वेश्चन आईसीएआई ने बुक में डाल रखा है। ठीक है, आ, चलो मेरे साथ साथ एक एक्चुअल में प्रॉब्लम लेते हुए चल रहा है। अब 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 लिखना, अब काम की चीज है भाई। ये वाला क्वेश्चन जो किया दो क्लास कल से चल रहा है, ये काम आएगा कि नहीं आएगा वो नहीं जानता, लेकिन अब जो कर रहे हैं वो पक्का आएगा। मुझे आप लोगों का यहाँ थोड़ा सा साथ चाहिए। एक डिसीजन ट्री सर आप लिखवाओगे कुछ, मैं एग्जाम्पल बना रहा हूँ, पर एग्जाम्पल डिसीजन ट्री से बना। कोई बच्चा देखो मेरी बात समझ रहा हूँ, एक होता है डिसीजन नोट और एक होता है चांस नोट। लिखना नहीं है, डिसीजन नोट को डिसीजन जब भी लिया जाता है डिसीजन ट्री में बॉक्स बनाया जाएगा, ऐसा आपकी किताबों में लिखा हुआ है, स्टडी मैट में लिखा हुआ है। और जब भी पता नहीं कि क्या होने वाला है उसको बोलते हैं चांस नोट, उसको सर्कल बनाया जाएगा। सर मतलब इसको बोला जाता है डिसीजन नोट।
डिसीजन नोट। और सर इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है chance note, chance note, decision note. हालाँकि आईसीएआई खुद ही अपने सॉल्यूशन में ये फॉलो नहीं करता है, पर हम कोशिश करेंगे कि फॉलो करने। इसको नोट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब मुझे, मैं आपसे पूछते जा रहा हूं, मुझे आंसर देते जाना। अभी अभी किसी बच्चे ने ट्वेल्थ पास किया, ठीक है, तो अब उसको डिसीजन लेना है। अब डिसीजन क्या लेना है? ट्वेल्थ कौन सा सब्जेक्ट था सर? कॉमर्स था उसका। तो अब डिसीजन ये लेना है, आप भी समझदार हो, कि सीए करे कि बीकॉम करे। इट मीन्स अब हमारा काम स्टार्ट हो रहा है। डिसीजन वन, क्या डिसीजन लेना है सर? या तो भाई साहब इनको क्या करना है, या तो ये सीए कर सकते हैं, ये तो आप बीकॉम कर सकते हैं। आप खुद ही बताना। हाँ, अब, अब जरूरत पड़ रही है और मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं कि यार फायदा है कि नहीं है। ठीक है सर, हम ड्रॉ कर सकते हैं कि हाँ, आपको तो मेरे साथ साथ ड्रॉ करना क्योंकि आप ही मुझे क्वेश्चन बनाकर देने वाले हो। हाँ, अब यहाँ ये बहुत बड़ा ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में सर, इसलिए बनाना तो है ही आपको। सर तो बीकॉम करने में कितना खर्च आ जाएगा, क्या लगता है? मेरा मानना है कि यार तीन साल का कोर्स है, लगभग लमसम में प्रेजेंट वैल्यू को भी इग्नोर करो, तीन लाख रुपए का खर्चा आ जाएगा। मतलब सर बीकॉम करने का कॉस्ट कितना जाएगा? तीन लाख रुपए। और सर सीए करने में लमसम कितना लगेगा? सीए करने में लमसम लगेगा पांच लाख रुपए। एक साथ मिलाकर बोला है पांच लाख रुपए। हाँ प्लीज मजे ना ले, क्योंकि अभी फिर डिसीजन ट्री आपके मजे लेगा। ठीक है सर, पांच लाख रुपए यहां लग रहा है, बीकॉम करने में तीन लाख रुपए लग रहा है। और मेरा ये मानना है कि बीकॉम पास कर लोगे आप लोग, जो भी डिसीजन है वो खुद सोच रहा है यार बीकॉम करूंगा तो मुझे ऐसा लग रहा है बीकॉम तो मैं पास कर ही लूंगा। हाँ, और सर बीकॉम करने के बाद इसको लग रहा है कि मैं कितना कमाऊंगा, तो बोले बीकॉम करने के बाद ये कमाएगा एक लाख रुपए पर एनम, जैसे तैसे घर तो चली जाएगा। एक लाख रुपए साल का, एक बार बीकॉम हो गया तो फिर एक लाख रुपए साल का कमाएगा। और सर कैसे कमाएगा? परपेचुअल।
ये शब्द सुना होगा आपने, परपेचुअल। और डिस्काउंटिंग रेट ले लेते हैं ट्वेंटी परसेंट। कभी बचपन में पढ़ा, हालाँकि ये मैंने प्रेजेंट वैल्यू अभी समझाया नहीं है, पर बच्चों एक बात बताऊँ, एक बात अब एक अभी दूसरी बातें ना लेकर बस सुनो, मैं जानता था इसलिए मैं एग्जांपल लेने से डर रहा था आपके सामने, पर मैं मजबूर हूँ यहाँ। एक लाख रुपए पर एनम आएगा परपेचुअल, परपेचुअल, तो क्या इसका प्रेजेंट वैल्यू निकल सकता है? और डिस्काउंटिंग रेट कितना है? बीस परसेंट। हालाँकि मैंने ये सिखाया नहीं है, पर थोड़ा बहुत भी सीए इंटर का नॉलेज होगा। एक लाख, एक लाख, एक लाख, एक लाख, एक लाख, एक लाख फ्यूचर में आएगा, आते रहेगा परपेचुअल जिंदगी भर। और डिस्काउंटिंग रेट कितना है? Twenty percent. तो क्या इसका प्रेजेंट वैल्यू निकल सकता है? कभी ना कभी सीखा होगा सर वो, अ, हाँ पांच लाख, ए बाई आई कभी सुना है? A by I, GP series. Sir GP series छोड़ो ना यार, काम की बात। अमित का कहना पांच लाख, एक लाख रुपए, एक लाख, एक लाख, एक लाख, एक लाख, एक लाख, एक लाख आते रहेगा परपेचुअल। तो हम कैसे निकालते हैं प्रेजेंट वैल्यू? सर हम ऐसे निकालते हैं, present value of cash inflow, A मतलब हो गया एक लाख और डिवाइड किससे कर देंगे? ट्वेंटी परसेंट से। ऐसी तो निकालते थे present value of cash inflow. Sir logic क्या है? लॉजिक अभी नहीं, अभी मैं डिसीजन ट्री पे जा रहा हूं, लॉजिक मैं समझा दूंगा, हंड्रेड परसेंट लॉजिक समझाऊंगा। अभी मैं डिसीजन ट्री पे जा रहा हूं, क्योंकि अगर मैं इसके साथ छेड़ूंगा ना, इसमें घुसूंगा तो फिर डिसीजन ट्री मेरा कंप्लीट नहीं हो पाएगा। ठीक है सर, अभी चला लेंगे काम, अभी चला लेंगे। <clears throat> तो पहला डिसीजन था, मैं यहां अटका था, ये करूंगा तो पांच लाख रुपया जाएगा, फाइव लैक्स, और बीकॉम करेंगे सर तो तीन लाख रुपए जाएगा। और सर बीकॉम करके जैसे तैसे घर चला लेंगे, एक बार बीकॉम हो गया हमारा तो उसके बाद एक लाख रुपए, एक लाख रुपए परपेचुअल आते रहेगा और डिस्काउंटिंग रेट है बीस परसेंट, तो हमारा present value of cash inflow आ गया पांच लाख। ऐसा सोच रहे हैं अगर हम बीकॉम के लिए जाए तो, पर सीए के लिए जाए तो पांच लाख रुपए खर्च करो ना। पर सर सीए में दिक्कत है। क्या दिक्कत है सीए करने में? क्या प्रॉब्लम क्या है सीए करने में? सर पक्का मालूम नहीं कि पास हो गए कि फेल हो गए। इट मीन्स चांस, क्या चांसेस है। तो अब सुनो, अब लगेगा सर्कल, इसको बोलते हैं चांस। और क्या क्या हो सकता है? बोले दो पॉसिबिलिटी, हम पास भी हो सकते हैं।
हम फेल भी हो सकते हैं, पास भी हो सकते हैं, फेल भी हो सकते हैं। तो क्या प्रोबेबिलिटी है कि आप पास हो जाओगे? अब तो प्रोबेबिलिटी चाहिए ना, और क्या प्रोबेबिलिटी है कि आप फेल हो सकते? हमने कहा यार ऐसा है, हम पास भी हो सकते, पास और हम फेल भी हो सकते हैं। और पास होने की प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि हम पढ़ने में अच्छे हैं, सत्तर percent, point seven, Nishant point one, और अंश ने तो हद कर दिया point zero one, Rohan fifteen percent. भाई मेरे बच्चे हो आप लोग, और मैं बोल रहा हूँ कि सेवेंटी परसेंट चांस है कि आप सीए बन जाओगे। अच्छा सर ऐसा, और फेल होने के चांसेस है पॉइंट थ्री। हिसाब किताब करना है, एनपीवी निकाल के बताना आप सब कुछ। ठीक है सर, यहां तक पहुंच गए, अब आगे चले। यस सर, पास हो गए, चलो मान लो पास हो गए, उसके बाद क्या? चलो हम बन गए सीए सर, सर फेल हो गए तो फेल हो गए तो अभी सोचेंगे, रुक जाओ अभी, चलो पास हो जाते ना यार, पास हो गए तो पास हो गए तो फिर दिक्कत में ना यार, अब क्या करना है? तो सर अब आता है हमारा, अब फिर से डिसीजन लेना है। तो क्या बोलेंगे इसको सर? इसको बोलेंगे डिसीजन नोट, और डिसीजन नोट ऐसे बनाया जाता है, डिसीजन नोट बॉक्स बनाएंगे। मेरे साथ साथ ड्रॉ कर रहे हो ना, <laughs> फॉरेन जाइए बोलते हो आप सर? नहीं, अब पास हो जाने से घर, अभी तो सुनो, अब तो कमाई करना स्टार्ट करोगे ना। तो हमारे पास कितने ऑप्शन है सर, जॉब या प्रैक्टिस। जॉब में पैसा नहीं लगेगा, मैं जॉब की बात नहीं करूंगा। दो चीजें क्या क्या सर, मैं खुद ही बता रहा हूं क्या क्या कर सकते हो आप। फिर डिसीजन दो, या तो सर हम ऑफिस खोल लेंगे, प्रैक्टिस बोल दीजिए आप, प्रैक्टिस भी बोलोगे चलेगा, एक ही बात है, ऑफिस खोल लेंगे अपना, या सर हम टीचिंग करने का सोच रहे हैं, कुछ बच्चे हो गए ना टीचिंग करने का सोच रहे हैं। जॉब या प्रैक्टिस नहीं ले रहा हूं, जॉब क्यों नहीं ले रहा हूं उसकी वजह मैं बताऊं। प्रैक्टिस प्लस टीचिंग कोई ऑप्शन नहीं है, दो ही है, या तो ऑफिस जाइए या तो आप टीचिंग कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए या टीचिंग कीजिए। क्वेश्चन मेरे हिसाब से है, ठीक है, ठीक है सर। सर चलो ठीक है, ऑफिस खोल लेते हैं। ऑफिस ऐसे नहीं खुलेगा, पैसा लगाना पड़ेगा। यस सर। तो सर यहाँ इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा कि यस, इन्वेस्टमेंट फिर करना पड़ेगा। सर ऑफिस में कितने रुपए का इन्वेस्टमेंट हो जाएगा, क्या लगता है? छह लाख रुपए लगेंगे भाई साहब, छह लाख रुपए।
दोनों नाव पे सवार नहीं हो रहा है निशिता, छह लाख रुपए लगेगा अगर हम लोग ऑफिस खोलते हैं तो। और सर टीचिंग में, इसमें भी फ्री में तो काम होने वाला नहीं है, इन्वेस्टमेंट तो इसमें भी लगेगा। सर इसमें कितना लगेगा? इसमें लगेगा पांच लाख। अगर डिसीजन ट्री आप मेरे साथ बना रहा है तो अभी ये वाली लाइन भी बढ़ेगी आके, ठीक है, ठीक है। चलो सर ऑफिस खोल लेंगे, छह लाख रुपया लगेगा तो हम लगाने को तैयार है। आएगा कितना? और हमारा अनुमान है, ऐसे मैं इसको और आगे बढ़ा सकता हूं, अभी मैं नहीं बढ़ा रहा हूं, मैं बोल सकता हूं इतना भी आ सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी इतना भी आ सकता है, अभी मैं नहीं बढ़ा रहा हूं क्योंकि इतना टाइम हम नहीं लगाएंगे इसमें। तो सर इन्वेस्टमेंट है छह लाख रुपए, ऑफिस खोलने से आएगा कितना सर ये बताओ। अब सीए बने हो तो कुछ ना कुछ तो आएगा। तो चार लाख पचास हजार परपेचुअल आएगा भाई, परपेचुअल। वाओ सर कितना मजा आया। अच्छा सर कोचिंग का भी हिसाब किताब कर ले क्या? चार लाख पांच हजार, four lakh five thousand per annum perpetual आएगा, ठीक है सर। ये है क्या वैसे? ये है कैश इनफ्लो। अब सीए बनने के बाद छह लाख रुपए लगेगा, four lakh fifty thousand perpetual आएगा, या तो टीचिंग फील्ड में जाओ पांच लाख रुपए लगेगा पर four lakh five thousand perpetual आएगा। यहां तक ठीक है, बस खत्म हो गया, अब पैसा आने दो, दैट्स इट, सीए बन चुके हो, बात काम खत्म। लेकिन सर भगवान ना करे फेल हो गए, सीए ही हो गए, अगर फेल हो गए तो फिर क्या करोगे? बस इट मीन्स अब फिर से डिसीजन लेना है। यस, मतलब अब बात आ रही है डिसीजन नंबर थ्री की।
डिसीजन थ्री। <laughs> कुछ बच्चों का कहना सर वापस फॉर्म बनेंगे, हो गया खत्म, सीए आईआईएम से एमबीए नहीं, छोड़ो, मैं बता रहा हूं क्या करोगे। हाँ सर आप ही बताइए, बस खत्म, इसके आगे नहीं जाएगा। घर में बैठेंगे, दुकान चलाएंगे, सिंगल ग्रुप देंगे, छोड़ो यार घर में बैठेंगे, दैट्स इट। अच्छा सर कुछ नहीं करने वाले, हो गए हम थक गए, सीए सीए सीए, आप कुछ नहीं करना। और दूसरे बच्चे बोल रहे हैं चलो कोई बात नहीं, वापस बीकॉम करेंगे। हे भगवान, जब करना ही था तो इधर कर लेते, और वापस बीकॉम करोगे तो पैसा लगना, लगाना पड़ेगा, यस तीन लाख, और कैश इनफ्लो आएगा fifty thousand per annum perpetual. Sir एक बात बताइए, इधर एक लाख रुपया आ रहा था, वन लाख, और इधर आ रहा फिफ्टी थाउजेंड, क्या लॉजिक इसके पीछे? लॉजिक कुछ नहीं है। यहाँ नए नए बीकॉम, यहाँ शुरू में अभी हो जाता तो अभी है, और यहाँ बाद में बीकॉम हो रहा है क्योंकि आपकी एज भी निकल गई है। तो चलो फिर बोलते चलो जितना देना है दे दो, मजाक कर रहा हूँ, मजाक कर रहा हूँ। मेरे पास क्वेश्चन बनाना था इसलिए मैंने ये सेट किया। वैजयंती का कहना है सर इससे अच्छा तो ना ही करो तो ज्यादा अच्छा है। हाँ यही तो निकालना है, यही इन्फ्लेशन, यही तो निकालना है कि ना ही करो तो अच्छा है, बस यही डिसाइड करवाना है। वैजयंती बस इसी मुद्दे पे मैं पहुंचने वाला हूं बस। तो सर क्वेश्चन क्या है आखिर? क्वेश्चन ये है कि सीए करना चाहिए कि बीकॉम करना चाहिए? सीए करना चाहिए कि बीकॉम करना चाहिए?
स्टार्ट कर रहे हैं, याद रखना ये क्वेश्चन आता है, स्टार्ट कर रहा है, लेकिन क्या सभी लोगों ने ये नोट कर लिया है डिसीजन ट्री? प्लीज कंफर्म कर लो, क्योंकि एक बार नोट कर लो ना फिर आराम से काम करते रहे। एक बार नोट कर लिया है तो फिर हम लोग काम करें। गुड, ठीक है जी, चलो चलो चलो, हाँ जी, अब सुनना, सुनते जाना। चलो जी, अब सुनोगे, कभी भी, अब काम की चीज है, कभी भी डिसीजन ट्री की बात कर रहा हूं, कभी भी डिसीजन ट्री हो, एक, अ, डेरिवेटिव में आएगा binomial tree, decision tree derivative में मैं पढ़ाऊंगा बाइनोमियल ट्री, वो बहुत ज्यादा आता है एक्चुअली। हम बैक कैलकुलेशन करेंगे, बैक कैलकुलेशन करेंगे मतलब पहले इन डिसीजन की बात होगी कि डिसीजन टू पे क्या है, हमें ऑफिस खोलना चाहिए कि टीचिंग करना चाहिए, पहले इस पॉइंट पे हमें सोचना पड़ेगा। और सोचेंगे कैसे, एनपीवी निकालकर, आराम से सोचते। बताओ हर साल कितना आएगा, four lakh fifty thousand, discounting rate कितना है ट्वेंटी परसेंट, और माइनस क्या करोगे छह लाख, तो एनपीवी निकाला जा सकता है क्या यहां? अगर हम ऑफिस खोलते, अगर हम प्रैक्टिस करते तो क्या एनपीवी निकाला जा सकता है? बस इतना सा क्वेश्चन है। मैं बैक कैलकुलेशन से ही काम करूंगा, क्यों करूंगा वो बाद में समझा दूंगा। अगर मैं मान लो सीए बन गया, भगवान ना करे, अगर मैं सीए बन गया तो मैं ऑफिस खोलूंगा कि टीचिंग करूंगा, पहले ये डिसाइड करना है हम लोग को। सर अगर हम ऑफिस खोलते हैं तो four lakh fifty thousand divided by twenty percent minus छह लाख, तो सर यहाँ एनपीवी है सोलह लाख पचास हजार, ठीक है। और अगर आप टीचिंग करते हो तो कितना कमा लोगे, एनपीवी बता दीजिए सर, चार लाख पचास पांच हजार divided by twenty percent minus five lakh, तो सर एनपीवी है fifteen lakh twenty five thousand. हाँ भगवान करे यार करे, सॉरी वैजंती गलती हो गया।
ठीक, अभी सुनो, मान लो आप सीए बन गए, आपके इंटरेस्ट की बात नहीं पूछ रहा हूं मैं कि आपको किस चीज में मजा आता है, टीचिंग में कि ऑफिस में, सवाल ही नहीं है। सवाल बस इतना है कि आप पैसों, मुद्दे की बात है, पैसा, पैसे की बात करते हो। तो अगर आप सीए बन गए हो तो किसमें ज्यादा फायदा दिखाई दे रहा है, और प्रैक्टिस में ज्यादा फायदा है कि टीचिंग में ज्यादा फायदा है? दोनों में से कोई एक डिसाइड करना है, तो बताइए कौन सा डिसाइड करोगे, टीचिंग या फिर ऑफिस? दोनों में से कोई एक डिसाइड करना है इस डिसीजन पर, डी टू पर। तो प्रैक्टिस, ऑफिस या प्रैक्टिस, यस। तो फाइनली हमारा क-, आपको काटना नहीं है, पता लगा आप भी काट दिए, मेरे साथ साथ नहीं करना कोई भी काम, ये हमारे काम का नहीं है। अगर हम सीए बन जाते हैं, ईशा सही है, तो हमारे लिए टीचिंग काम का नहीं है, हमारे लिए ऑफिस काम का, क्योंकि इसमें ज्यादा पैसा है। तो अब लिखना स्टार्ट करना पड़ेगा। याद रखना, मैं कोशिश ये कर रहा हूं कि जब क्वेश्चन दिखे ना यार, तो यूं लिखना स्टार्ट करे, डिसीजन ट्री बनाना स्टार्ट कर दे बस। तो पहले स्टार्ट करते हैं यहां से, डी टू से। डिसीजन ट्री खत्म हो चुका है, इसके नीचे आप लिखना स्टार्ट करोगे। मेरे पास भी जगह नहीं है तो मैं अगला पेज ले रहा हूं। तो पहला डॉट लगा रहा है। प्लीज पिछला क्वेश्चन जो गोल्ड माइन वाला था ना, वो नहीं है एग्जाम में, पर ये वाला क्वेश्चन है, इसलिए अच्छे से करना। डी टू हमें एनपीवी निकालना है, एनपीवी। अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, हम ऑफिस ओपन करते हैं, there are two option. Option number one office या प्रैक्टिस, और एनपीवी फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये सब लिखना पड़ेगा, है ना।
divided by twenty percent minus six lakh. तो बताओ कितना आ गया सर? सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है, option number two. Teaching NPV चार लाख पाँच हज़ार, four lakh five thousand divided by twenty percent minus five lakh. NPV आ गया fifteen lakh twenty five thousand. At this point office is better due to higher NPV. हो गया। ठीक, चले तो डिसीजन टू में आपने डिसाइड कर लिया कैश फ्लो को देखकर, एनपीवी को देखकर कि सर हम लोगों को, अ, ऑफिस ही अच्छा है क्योंकि उसमें सोलह लाख सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड का एनपीवी।
तो यहाँ ये मेरे काम का नहीं है, ये अब मेरे काम, काम का है ये कि यार अगर मैं सीए बनता हूँ तो पक, ये तो पक्का हुआ कि मैं प्रैक्टिस ही करूँगा और प्रैक्टिस करूँगा तो मेरा सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड एनपीवी आएगा। सवाल है अगर मैं सीए नहीं बनता हूँ तो फिर क्या होगा? अब मुझे इस पॉइंट पे डिसीजन लेना है, कुछ ना करे, कुछ नहीं करेंगे तो भाई घर में बैठोगे जीरो, कोई कमाई नहीं होगी, कुछ लगेगा भी नहीं, या तो बीकॉम कर ले, दो ही ऑप्शन है। अब देखना इधर ज्यादा पैसा है कि इधर ज्यादा पैसा, सर इधर तो पैसा ही नहीं है। तो अब मुझे इस पॉइंट पे डिसीजन लेना है, डिसीजन मतलब थ्री, इस पॉइंट पे डिसीजन लेना है कि मुझे कुछ नहीं करना चाहिए कि फिर मुझे बीकॉम कर लेना चाहिए। ठीक है, ठीक है सर। और फिर देखते हैं कि किसमें ज्यादा फायदा, एक बार कैलकुलेटर उठाकर देखते तो है, हर साल कितना आएगा, फिफ्टी थाउजेंड। सर अगर आप बीकॉम करते हो तो कुछ फायदा नहीं होने वाला है, ऊपर से आपका तो तीन लाख रुपए खर्च करोगे, तीन लाख रुपए खर्च करोगे, थ्री लैक्स, और उस पर कमाओगे कुछ नहीं, क्यों कर रहे हो बीकॉम यहाँ? मतलब सर यहाँ तो लॉस है कितने का, फिफ्टी थाउजेंड का। तो बताओ यहाँ आकर जब आप यहाँ फेल तो हो गए हो, हाँ सर फेल तो हो गए हम, जब फेल तो हो चुके हो तो क्या सोच रहे हो, कुछ ना करे तो ज्यादा अच्छा कि बीकॉम वीकॉम करके पैसा और बर्बाद करे? सर कुछ नहीं करते ज्यादा अच्छा है। यस <laughs> हाँ मम्मी पापा बोलेंगे और क्यों लॉस कर रहे हैं, तो वही हमको लिखना भी है कि मम्मी पापा क्या बोलेंगे करके। ठीक है सर, यहाँ लिखने वाले हैं। At decision point T three, that is T three. दो ऑप्शन है यहाँ भी, option one do nothing, NPV zero, option number two BCom, और बीकॉम हाँ फालतू बातें चाहो तो कितनी करना है कर लो, प्लीज फोकस करो। ये डिसीजन ट्री को कोई हल्के में कैसे ले सकता है भाई, विश्वास नहीं हो रहा है। डिसीजन ट्री जैसा टॉपिक कितने हल्के में ले रहे हो आप। BCom sir, BCom fifty thousand divided by twenty percent minus तीन लाख, पचास हजार का लॉस। हाँ मेरा साथ इसलिए मजे ले लो आप पक्का। चलो जी फाइनल लिखेगी यार ये। हाँ सर। आ, क्या लिखेंगे, क्या अच्छा है sir? Do nothing is better, do nothing is better. चलो सर यहाँ तक भी हो गया। इट मीन्स कौन सा वाला कटेगा सर? यहाँ क्या काम का है सर? ये हमारे काम का नहीं है, यहाँ के लिए हमारे लिए। चलो अब आ जाते हैं काम की चीज। सुनोगे अब सुनना। अब मैं सोच रहा हूं, अब जब मैं सीए करने का सोच रहा हूं भाई, अब सुनोगे बेटे सुनोगे, इस ऑप्शन पे जब मैं सीए करने का सोच रहा हूं तो मैं सोच रहा हूं यार क्या हो सकता है, क्या हो सकता है सर? सिक्स, अगर मैं पास हो गया तो, अगर मैं पास हो गया तो सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड आएगा। हाँ सोलह लाख पचास हजार आएगा, और इस बात की प्रोबेबिलिटी पॉइंट सेवन है। हाँ सर सोलह लाख पचास हजार आएगा, इस बात की प्रोबेबिलिटी पॉइंट थ्री है। और अगर फेल भी हो गया तो जब क्या होगा, जीरो, और इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री। ठीक है, इट मीन सीए करूंगा सर पांच लाख जाएगा, ये क्यों बोल रहा है वो भी कंसीडर करूंगा, धीरे से करूंगा। बताओ कितना आ सकता है, कितना आ सकता है सर? सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड आ सकता है पॉइंट सेवन, और जीरो आ सकता है पॉइंट थ्री, और इसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे तो कुछ आएगा, उसका नाम चाहिए मुझे। इट मीन्स अगर मैं इसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करता हूं sixteen lakh fifty thousand into point C point seven और जीरो इंटू पॉइंट थ्री, तो इस नोट पे कुछ आएगा सर, कितना आएगा देख लें क्या, सोलह लाख पचास हजार into point seven M plus और जीरो, ये तो ग्यारह lakh, eleven lakh expected NPV. Rohan का कहना एक्सपेक्टेड एनपीवी, बिल्कुल सभी को मालूम है कि ये एक्सपेक्टेड एनपीवी है। आईसीएआई या डिसीजन ट्री में इसका एक नाम है, कितना आया था? ग्यारह लाख पचपन हजार, eleven lakh fifty five thousand.
ये नाम लिया जाता है डिसीजन ट्री में, इसको नाम लिया जाता है एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू। और अगर मैं कहूं कि हमारा इंस्टीट्यूट इसको एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू भी नहीं बोलता, इसको बस ई एम वी लिख देता, expected monetary value. Sir expected NPV लिखे तो कोई दिक्कत है कि कोई दिक्कत नहीं है, तो भी चलेगा, लेकिन आईसीएआई एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू करके, एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू करके नाम दे रहा है, तो हम निकाल सकते हैं ना यार। कहीं बोलेगा कि एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू निकालो और हम कंफ्यूज हो जाएंगे, भाई पूछ क्या रहा, इसलिए लिख लेना नाम कि यार एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू भी बोलते, ई एम वी। तो अब हम इस, इस नोट के लिए, इस पॉइंट के लिए हम निकालने जा रहे हैं एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू। धीरे धीरे करवा रहा हूं क्वेश्चन, ताकि यार आपसे जब एक क्वेश्चन है बस और उसको ढंग से करना। प्रॉपर लिख के कर रहा हूं, sixteen lakh fifty thousand into point seven plus zero into point three. Discounting का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, कुछ है ही नहीं। Eleven lakh fifty five thousand. ठीक है सर, जहां तक आ चुका है इलेवन लाख फिफ्टी फाइव। अभी present time value of money यहाँ के लिए भूल जाना। अब हमको डिसीजन वन के लिए फाइनल डिसाइड करना है कि हमें क्या करना है, बीकॉम करना है कि सीए करना है। At decision point D one last काम करने जा रहा है।
अगर सीए करते हैं तो। हाँ सर, इसमें अल्टीमेट जो है वो बैक कैलकुलेशन से काम होना है। हाँ जी, याद रखना सारे, चाहे ये इस क्वेश्चन की मैं बात नहीं कर रहा हूँ सर, पिछले जो दो क्वेश्चन किए थे कल और उससे पहले वो डिसीजन ट्री, ट्री के थे ही नहीं एक्चुअली, वो प्रोबेबिलिटी समझाने की कोशिश कर रहा था। एक्चुअल में डिसीजन ट्री का तो यही क्वेश्चन है, और हर डिसीजन ट्री में चाहे यहाँ की बात करूँगा चाहे डेरिवेटिव, बैक कैलकुलेशन से ही समझ में आएगा कि कैसे करना है। ठीक है सर, ऑप्शन वन सीए कर लीजिए। अगर सर सीए करते हैं तो पैसा आएगा eleven lakh fifty five thousand, no doubt कि सीए करने के लिए खर्च भी तो करना पांच लाख। तो सर एनपीवी भी बोल सकते हैं कि बोल सकते हैं, गेन भी बोल सकते हैं, जो बोलना बोल सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, या एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू भी बोल सकते हैं। वही लिखिए ना सर, एक्सपेक्टेड मॉनेटरी या एनपीवी भी लिख दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बोलो eleven lakh fifty five thousand minus, sir NPV लिखो ज्यादा अच्छा, वो अच्छे से समझ में। बस ये शब्द मैंने इसलिए दे दिया ताकि आपको पता रहे। एनपीवी ग्यारह लाख पचपन हजार माइनस पांच लाख, six lakh fifty five thousand. Option two NPV एक lakh divided by twenty percent minus तीन लाख, दो लाख। ये is better due to higher NP.
हमने क्वेश्चन ही ऐसा सेट किया था वैजंती कि सीए ही बेटर आता। अच्छा सर, हाँ इधर बड़ा बड़ा फिगर लिखा था एक्चुअल, इधर बड़ा बड़ा फिगर लिखा था, नहीं तो आपका दिल टूट जाता एक्चुअल। आप खुद सोचो बीकॉम बेटर आता तो आपको कैसा लगता। हाँ ये इज बेटर। हाँ ये देखो ना यार, बात समझ रहे हो ना, मैंने प्रोबेबिलिटी पॉइंट सेवन लिख रखा, point seven, probability point seven ले रखा है, मालूम है क्यों? आपको देखते हुए कि यार कितने अच्छे बच्चे जवाब दे रहे हैं, ये लो पास होने का प्रोबेबिलिटी पॉइंट सेवन। इसके साथ थोड़ा भी छेड़छाड़ कर दूं ना, कुछ बच्चे जब मैं क्वेश्चन सेट कर रहा था, बना रहा था, कुछ बच्चे बोल रहे थे सर पॉइंट वन लिखो, पॉइंट वन होते ना तो इधर बर्बाद हो जाते, ये खत्म। इट मीन्स आपके पास होने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, तो कर लो सी फिर तो। खैर हम बातों में नहीं आ रहा है, अब हम वापस टॉपिक पे आते हैं। तो इस डिसीजन ट्री से हमें क्या सीखने को मिला, इस डिसीजन ट्री से हमें क्या सीखने को मिला? तो इस डिसीजन ट्री से हमें ये सीखने को मिला कि हमें सीए करना चाहिए, ठीक है, पास हो गए, सीए पास हो गए तो उसके बाद हमें प्रैक्टिस करनी, हाँ। और सर अगर हम, हमें सीए करना चाहिए, पास हो गए तो हमें, अ, ऑफिस खोलना चाहिए, अगर फेल हो गए तो हमें घर में बैठना चाहिए, दैट्स इट, ठीक है। ठीक है वैजंती, हम लोग अब स्टार्ट करें क्वेश्चन, फटाफट से आ जाइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी, लास्ट क्वेश्चन है डिसीजन ट्री का। आज डिसीजन ट्री खत्म करना है, हाफ एन आवर बचा हुआ है, ये क्वेश्चन खत्म करना है, डिसीजन ट्री भी बनाना पड़ेगा और हमें कैलकुलेशन भी करना पड़ेगा, और सिंपल क्वेश्चन है, उतना मुश्किल नहीं है। अच्छा सुनो मेरी बात, सुन रहे हो? तो सर डिसीजन ट्री और भी तो है, बुक है आप लोगों के पास? जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है।
उसके सामने डेरिवेटिव लिख दीजिए। क्वेश्चन नंबर 28 के सामने डेरिवेटिव्स, क्योंकि ये बाइनोमियल ट्री का क्वेश्चन और बाइनोमियल क्या होता अभी आपको कुछ नहीं मालूम। जब हम मैं डेरिवेटिव करवाऊंगा तो ये बुक साथ में रखूंगा, और जब बाइनोमियल करवाऊंगा, कुछ होता है बाइनोमियल, तो उसके साथ मैं क्वेश्चन नंबर 28 करवाऊंगा। तो क्वेश्चन नंबर 28 के साइड में या जहां भी जगह है डेरिवेटिव्स लिख दीजिए, डेरिवेटिव्स। और इसी तरह से और एक क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, और इसमें भी लिख दीजिए डेरिवेटिव्स। ये दोनों क्वेश्चन मुझे डेरिवेटिव्स के साथ करवाना। क्वेश्चन नंबर 28 जो मीटिंग में रखना चाहता हूं पर क्या करूं, किसी ना किसी वजह से फंस जाता हूं। आ, आज भी नहीं हो पाएगी जूम मीटिंग, पर, पर ए, पक्का यार, पक्का एक दो दिन में पक्का मैं जुगाड़ लगा रहा हूं, एक दो दिन में हम जूम मीटिंग में मिलते हैं। Question number 28 derivatives, question number 29 ये भी डेरिवेटिव्स, एक्चुअली रियल ऑप्शन करके हैं जो अभी इंट्रोड्यूस भी हुआ है डेरिवेटिव में, तो मजा आएगा उसमें, तो और मजा। ये भी रियल ऑप्शन का ये एग्जाम, एक एग्जांपल था। नोट कर लिया है? हाँ, संडे को रखते हैं पक्का। आज चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए, ये क्वेश्चन हम बनाएंगे, कसम खाते हैं। उसके बाद जितनी चाहे उतनी बात करेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता। संडे को रखेंगे पक्का, संडे को रखेंगे। आप सैटरडे को आपसे ही टाइम पूछूंगा, ठीक है जी। चलो जी, तैयार हो? एक बार रीड करते हो क्वेश्चन। हाँ सर, रीड करते, अच्छा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कहाँ है सर? ये क्वेश्चन हमारे स्टडी मैट में है, ये क्वेश्चन स्टडी मटेरियल में है। सर परपेचुअल का लॉजिक बता देंगे राहुल, मैं बताऊंगा पक्का। अभी थोड़ा सा मैं डिसीजन ट्री एक बार होता है ना, मैं आपको परपेचुअल का मतलब बता दूंगा। और भी दो तीन चीजें हैं जो आपको समझाना था। एक इक्विवेलेंट, अ, कैसे निकालते, इक्विवेलेंट का क्या लॉजिक है, एक फ्यूचर वैल्यू एन्युटी फैक्टर का क्या लॉजिक है, दो तीन चीजें मुझे याद है। बस मुझे अभी आज का टाइम दे दो, बाकी मैं आपको पूरा परपेचुअल का लॉजिक, तो वो उसके बिना काम नहीं होगा, वैसे भी मुझे लॉजिक समझाना ही है परपेचुअल का। परपेचुअल का लॉजिक 100% मैं क्लास में ही समझाऊंगा। चलो अब मैं डाउट नहीं ले रहा हूं आपके मैसेजेस, मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूं। देखा, L N R limited wishes to develop new virus cleaner software. Sir develop करना चाह रहे हैं, मतलब हम सॉफ्टवेयर का टेस्ट करना चाह रहे हैं, हम सॉफ्टवेयर डेवलप करना चाह रहे हैं।
टेस्टिंग हो रही है सॉफ्टवेयर की, the cost of the pilot project और टेस्ट का पैसा कितना लगेगा, 2,40,000। हम एक सॉफ्टवेयर डेवलप करना चाह रहे हैं, टेस्ट करना चाह रहे हैं, टेस्ट ज़्यादा अच्छा शब्द है, कोई सॉफ्टवेयर टेस्ट करना चाह रहा है और उसके लिए पैसा लगेगा 2,40,000। तो सर डिसीजन क्या हो सकता है? डिसीजन ये हो सकता है भैया टेस्टिंग करवाओ, नहीं तो टेस्टिंग मत करवाओ। टेस्टिंग करवाओगे तो 2,40,000 था। पहला डिसीजन तो ये है, या तो टेस्टिंग करवाओ या तो टेस्टिंग मत करवाओ, ठीक है। और पैसा कितना लगेगा, 2,40,000। प्रेजेंटली चलो टेस्टिंग करवाते तो प्रेजेंटली चांसेस है of the product successfully launched on a commercial scale are 50%। अगर हम टेस्ट, मैं डिसीजन ट्री के साथ भी समझाऊँगा, पहले एक बार रफली आइडिया ले रहा है सर। अगर हम जो सॉफ्टवेयर है उसका टेस्टिंग करवाते हैं तो दो लाख, टू लाख फोर्टी थाउजेंड जाएगा, यस टू लाख फोर्टी थाउजेंड लग जाएगा, और लगेगा तो सक्सेसफुल भी हो सकता है या फिर फेलियर भी हो सकता है। सक्सेस होने के चांस है 50%, तो प्रोजेक्ट फेल होने के चांसेस है 50%। अगर हम सक्सेस हो जाते हैं तो फिर हमको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। याद है जैसे ऑफिस में पैसा लगा रहे थे, हाँ, इन्वेस्ट कितना करना पड़ेगा, 20 लाख रुपए, 20 लाख इन्वेस्ट करना पड़ेगा मार्केट में, ठीक है। और जैसे ही हम 20 लाख रुपए इन्वेस्ट, तो फिर यहाँ भी डिसीजन ये इन्वेस्ट करे कि ना करे, जैसे याद है बीकॉम करे कि रुक जाए, तो इन्वेस्ट करना पड़ेगा 20 लाख और हमें जो कैश फ्लो आएगा वो परपेचुअल आएगा, और कितना आएगा बोले 4 लाख रुपए आएगा कैश फ्लो, ठीक है। Even if the commercial launch fail, अगर फेल भी हो जाते हैं तो हमें इन्वेस्टमेंट करना है, लेकिन सिर्फ 12 लाख रुपए, 12 लाख का इन्वेस्टमेंट करना है और परपेचुअल आएगा 1 लाख रुपए। Evaluate the project adopting decision tree approach, discounting rate आपको यूज करना है 10%। सीधा आपसे बनेगा नहीं क्वेश्चन, मेरे बिना नहीं बनना है, पर एक आइडिया हो जाएगा कि यार एक मैंने पिछले एग्जांपल से एक आइडिया दिया कि डिसीजन ट्री होमवर्क नहीं दे सकता, डिसीजन, डिसीजन ट्री तो बनाना पड़ेगा कम से कम। डिसीजन ट्री एक बार डिसीजन ट्री बना लेते हैं, दिक्कत क्या, ठीक है सर डिसीजन ट्री बनाते हैं, यहीं बनाऊं कि डिसीजन ट्री नहीं सर अगले पेज में बनाओ, थोड़े अच्छे से बना, थोड़ा अच्छे से बनाते हैं डिजाइन बनाकर।
डिसीजन वन। <laughs> हाँ बिल्कुल सही बोल रहे हैं, मैं थोड़ा सा प्यार से बना रहा हूँ। डिसीजन वन, पहला डिसीजन ये है कि टेस्ट करे या टेस्ट नहीं करे, साथ में बनाएँ या फिर बाद में बनाएँ। साथ में बना लो, उतना बड़ा नहीं है, छोटा सा क्वेश्चन है, साथ में बना सकते हो बिल्कुल। टेस्ट करे या टेस्ट ना करे। अगर आप टेस्ट करते हो तो आपको खर्च करना पड़ेगा। सर अगर हम टेस्टिंग करते तो कितना खर्च करना पड़ेगा? Two lakh forty thousand. और टेस्ट नहीं करे तो खेल ही खत्म हो गया, जीरो। सर अब जब टेस्ट कर लिया तो क्या चांसेस है? सक्सेस भी हो सकता है, फेल भी हो सकता है, मतलब यहाँ चांस नोट बनेगा। दो पॉसिबिलिटी, या तो क्या हो सकता है सक्सेस, या तो हो सकता है फेल। और क्या-क्या प्रोबेबिलिटी है सक्सेस की sir? Point five, five. Sir success हो गया, ठीक है, अभी क्या है, अभी इन्वेस्टमेंट करना है, या तो इन्वेस्टमेंट करे या तो इन्वेस्टमेंट नहीं करे। तो सर अब आ गया डिसीजन नंबर टू, या तो इन्वेस्टमेंट करे या तो नो इन्वेस्टमेंट। अगर इन्वेस्टमेंट करे तो कितना करेंगे? इन्वेस्टमेंट करे तो सर बीस लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। और सर कैश इनफ्लो आएगा चार लाख परपेचुअल, और ये परपेचुअल मुझे बच्चों को समझाना है।
और अगर इन्वेस्टमेंट नहीं करे तो बात ही खत्म हो गई, कुछ पैसा आएगा ही नहीं। सर अगर फेल हो जाते हैं तो भी चांसेस है इन्वेस्टमेंट के। इट मीन्स सर फिर, फिर वो चीज, या तो इन्वेस्टमेंट करें या तो नहीं करें। अगर इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ट्वेंटी लाख का इन्वेस्टमेंट नहीं मांग रहा है, सिर्फ ट्वेल्व लैक्स का इन्वेस्टमेंट मांग रहा है। और इसमें कैश इनफ्लो आएगा हर साल वन लाख पर एनम, और नो इन्वेस्टमेंट जीरो। ठीक है, ठीक है sir. Last to first start करते यार, कर ही लेते ना यार, खत्म करते, वैसे भी घर में करोगे। आपके लिए डिसीजन ट्री के एक आध क्वेश्चन मैं दे दूँगा होमवर्क के लिए, पर इसको खत्म करते हैं, आपका भी टेंशन खत्म हो जाएगा, क्योंकि यही एकमात्र क्वेश्चन है डिसीजन ट्री का। अगर एक्चुअल में क्वेश्चन कहूँ तो ये वाला डिसीजन ट्री का क्वेश्चन है, इसको अच्छे से बना लेते हैं। सबसे पहले डी टू से स्टार्ट करते हैं। यस सर, यहाँ नाम भी लिख देंगे कि नाम भी लिख देता हूँ, डिसीजन ट्री, डिसीजन ट्री। हाँ सर, ये फ्लो चार्ट जैसा लग रहा है, फ्लो चार्ट ही है और कुछ नहीं। जैसे सिमुलेशन करवाऊँगा कल तो सिमुलेशन आपका ऑलरेडी कहीं ना कहीं क-, किया हुआ है। ठीक है sir, point number two, D two से स्टार्ट।
At decision point T2. Speed से करते हैं अब काम। ऑप्शन नंबर वन सर इन्वेस्टमेंट बीस लाख। ये इन्वेस्टमेंट किसमें कर रहा है, कुछ बताया है कि बुक में? सर कॉमर्शियल लॉन्च फेल ऐसा कुछ नहीं बताया है। चलो इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं। इफ इन्वेस्टमेंट एनपीवी चार लाख डिवाइडेड बाय डिस्काउंटिंग रेट कितना, टेन परसेंट है शायद, ये बीस लाख। Option number two no invest, PV zero, ठीक है, सही है। Investment is better due to higher NPV at decision point three. Investment.
एनपीवी अंश का आंसर आ रहा है, पर मैं थोड़ा सा, हाँ बिल्कुल सही, एक लाख डिवाइडेड बाय टेन परसेंट सही है ना सर? कैश इनफ्लो एक लाख है तो एक लाख डिवाइडेड बाय टेन परसेंट माइनस बारह लाख, तो sir minus two lakh. Option number two, no investment, NPV is zero, तो no investment is better due to higher NPV वगैरह, या जो लिखना हो लिख सकते। तो ये हो गया, ये हो गया, ये है। इस पॉइंट पे हमें ईएमवी निकालना पड़ेगा। दस लाख, ठीक। लास्ट काम कर ले, लास्ट काम। At decision point D one.
Number one testing, NPV बोल सकते हो या ईएमवी बोल सकते हो सर। दस lakh minus two lakh forty thousand, seven lakh sixty thousand, no test, zero. ऐसे प्रेजेंट नहीं भी करोगे तो चलेगा, पर सुनो मेरा जो प्रेजेंटेशन है मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो इंस्टीट्यूट का प्रेजेंटेशन, हम टोटल वैसी तो लैंग्वेज नहीं लिख सकते, पर वो उसके जो मुख्य मुख्य शब्द है उसको मैं यूज कर रहा हूँ। उसकी वजह सुनो, क्योंकि एकमात्र क्वेश्चन है डिसीजन ट्री का, जो एक्चुअल में डिसीजन ट्री है उसका यही क्वेश्चन है। और कहा जाता है कि यार आईसीएआई का क्वेश्चन कोई भी आपको नहीं छोड़ना है, कोशिश करना, ये मान के चलो कि डिसीजन ट्री आएगा तो यही वाला क्वेश्चन उठाकर डाल देगा, यही वाला। अगर मैं डिसीजन ट्री करवाने जाऊँ तो मेरे पास बड़े सारे क्वेश्चंस हैं, तो इसी वजह से मेरी कोशिश ये है कि चलो यार उसी की तरह से हम मैच करते हैं। हालाँकि इसका भी बहुत जबरदस्त शॉर्टकट हो सकता है, पर अभी मैं शॉर्टकट के चक्कर में जा नहीं रहा हूँ। एक ही क्वेश्चन है तो यार ठीक है चल जाएगा, इतना तो हम कर ही लेंगे मैनेज। ठीक है, बाकी प्रेजेंटेशन के और भी तरीके आप कर सकते हो, आप अपनी प्रेजेंटेशन भी मुझे सेंड कर सकते हो, मैं एक चेक कर लूंगा।
तो आज की क्लास हम लोग यहीं ओवर करेंगे। अब हमारे देखा जाए तो दो टॉपिक बचे हुए CAPITAL BUDGETING के, एक है सिमुलेशन, और सिमुलेशन एक घंटे से ज़्यादा का नहीं है। सर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए शॉर्टकट, हाँ ये मैं अब कल बता दूँगा। शॉर्टकट जितना हो सकता मैं बताने की कोशिश करूँ। एक्चुअली ना एमसीक्यू जब सामने रहेगी ना तो वो और मजा आता है बना, बनाने के लिए। तो मैं आपसे बोल रहा हूँ कि भाई एक काम करते हैं, अब दो टॉपिक बचे और हमारा CAPITAL BUDGETING खत्म हो रहा है। एक तो मेन जो बचा है वो है सिमुलेशन, हाँ वो कितना क्लास होगा बस उसी पे चर्चा हो रही है। एक तो सिमुलेशन जो है बड़ी मुश्किल से एक घंटे की क्लास होगी, एक से डेढ़ घंटा, मतलब सर एक क्लास समझ लीजिए सिमुलेशन। और दूसरा है रिप्लेसमेंट डिसीजन। और रिप्लेसमेंट डिसीजन के यार सीरियसली बोलूं, रिप्लेसमेंट डिसीजन आपने सीए इंटर में किया है तो इंस्टीट्यूट को सीए फाइनल में नहीं डालना चाहिए, पर मेरे बोलने ना बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ता। और हालाँकि रिप्लेसमेंट डिसीजन वही वाला है ऐसा नहीं है, यहाँ थोड़ा सा अलग कॉन्सेप्ट है। और रिप्लेसमेंट में कम से कम तीन क्लासेस और लगेगी, तो तीन और चार क्लासेस, चार क्लासेस कम से कम लगना, क्योंकि रिप्लेसमेंट में चार क्लासेस लगना ही है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी तो करने हैं, वो सब मिलाकर चार क्लासेस। तो सर चार क्लासेस तो आप भूल ही जाइए कि यार हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, और जैसे ही चार क्लासेस हो जाएगी, हाँ उसमें भी यही सारे टॉपिक है सीएमए में। हाँ तो मैं क्या कह रहा था, मैं ये कह रहा था चार क्लासेस और लगनी है। और सर एक महीना लगा दिया आपने CAPITAL BUDGETING, आप भी जानते हो कि वन मंथ क्यों लगा, क्योंकि हमारी बीच में क्लासेस नहीं हुई थी और बीच में अब जब पोर्टफोलियो में, इसके बाद नया चैप्टर रहेगा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, जब पोर्टफोलियो मैनेजमेंट होगा तो हम थोड़ा सा एक फ्लो में चलेंगे और स्पीड से काम होगा। ठीक है सर, तो इस वीक आराम से इस वीक में खत्म हो रहा है और इस वीक के एंड में आपका पोर्टफोलियो मैनेजमेंट भी कोशिश कर रहा हूँ कि आपका स्टार्ट हो जाए, सैटरडे को स्टार्ट हो जाए, देखते हैं। तो डिसीजन ट्री का बस यही क्वेश्चन था, इसी को रिवीजन कर लेना। और एक क्वेश्चन था गोल्ड माइन वाला, तो वो तो खतरनाक क्वेश्चन था, ठीक है सर। और कल करेंगे सिमुलेशन, या तो सिमुलेशन पहले करेंगे या रिप्लेसमेंट, मेरे ख्याल से रिप्लेसमेंट करते हैं और हिम्मत से खत्म कर देते हैं। एक बार रिप्लेसमेंट खत्म हो गया तो सिमुलेशन तो एक घंटे का, ठीक है। Thank you so much. हाँ ढाई घंटे की क्लासेस करना है, वो क-, थोड़ा सा मैं अभी चार पाँच दिन बिजी हूँ। सर टेस्ट होगा क्या? हंड्रेड परसेंट छोड़ूँगा नहीं मैं आप लोगों को, टेस्ट होगा ही होगा।
ठीक है सर, तो हम लोग अब कल मिलते हैं। यस, कल मिलते हैं। कल हम सबसे पहले रिप्लेसमेंट ही उठाकर ख़त्म करें, फिर सिमुलेशन कर लेंगे। ठीक है, thank you so much, bye bye, good night. कल बात करेंगे अब जो भी जो भी डाउट्स है, अच्छा जो भी परपेचुअल वाला है वो सब मैं समझाऊंगा, वो क्लास में ही समझाऊंगा, ऐसे अलग से नहीं समझाने वाला। ठीक है कि सर परपेचुअल कैश फ्लो का प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकलते हैं, वो क्लास के साथ। Thank you much, bye bye, good night.